बिना पराठा बेले अगर स्वादिष्ट पराठा बना सकते हैं तो फिर क्या चाहिए? तो आज फिर से मैं लेके आई हूँ मिक्स वेजिटेबल पराठा, पर इस बार ट्विस्ट है। मैं बनाऊंगी मकाई और oats का पराठा। तो बॉइल्ड मकाई को इस तरह से क्रश कर लें मिक्सर जार में। अब बॉईल किया हुआ आलू ग्रेट करके और ढेर सारी सब्जियां, मैंने यहाँ पर गाजर, Capsicum, प्याज, धनिया पत्ता, मिर्ची, ये सब चीज़ें डाल दी है। अब इसमें डालेंगे नमक और Peri peri masala. अगर आपको Peri peri masala नहीं डालना है तो आप रेगुलर मसाले डाल सकते हो। अब इसमें डालेंगे oats क्रश किए हुए, मतलब oats का पाउडर। अब Sooji डाल देंगे। Sooji डालने के बाद बस इसे मिक्स करें। देखिए इसमें हमने तेल बिल्कुल भी नहीं डाला है और इस तरह का आटा तैयार हो जाएगा। ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, इतना सॉफ्ट। अब थोड़ा सा तेल लगा लेंगे हाथ पर ताकि ये चिपके नहीं। देखिए इस तरह के छोटे छोटे पेड़े बनाकर डायरेक्टली तवे पर ही ऐसे बनाएंगे। अगर देखिए बीच में चिपकता है तो वापस से थोड़ा सा तेल लगा लीजिए हाथ में और बस इसे बनाइए। बहुत ही ज़्यादा बड़ा मत बनाना। देखिए इस तरह के तवे पर मैंने तीन पराठे बना लिए हैं medium size के। अब बस एक चम्मच तेल जाएगा तीन पराठों में। तो है ना बढ़िया से पराठे की रेसिपी, और वो भी बिल्कुल कम तेल में। जब ये खाएंगे तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा चाय के साथ या फिर आप सॉस या किसी भी डिप के साथ ये ले सकते।